आपने देखा होगा रोड साइड में लगे रहता है। इसको आप कैसी भी मिट्टी में लगा सकते हैं। और अगर आप नर्सरी से ला रहे हैं पौधा तो उसको आप इस समय जो है नर्सरी से ला सकते हैं ये पौधे को। अगर आप इसको घर पे फ्री में उगाना चाहते हैं तो उसकी मैं आपको टिप बताऊंगा, इसको घर में कैसे आप लगा सकते हैं, कैसे इसको ग्रो कर सकते हैं घर में फ्री में, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो में बने रहिए। और अगर आप मेरी वीडियो जो है पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में भी बताएं कि वीडियो कैसा लगा और आगे शेयर भी ज़रूर करें। कई लोग bougainvillea का प्लांट जो है अच्छी फ्लावरिंग करता है, इसकी वजह से इसको अपने घर के आगे से भी लगाते हैं या, या कोई बगीचा बना रखा वहाँ लगाते हैं। मैंने जो ये पौधा जो है ये पॉट में लगा रखा और पॉट में इसको न्यूट्रिशन की बहुत ज़रूरत होती है। अगर ज़मीन में लगा है तब तो न्यूट्रिशन की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पॉट में जो है सीमित मात्रा में इसको न्यूट्रिशन मिलते हैं, जिससे कि इसमें फ्लावरिंग नहीं हो पाती है। तो मैं आज मैं आपको इसको बताऊंगा इसको कैसे पॉट में लगाना है। और अगर आप मान लिया प्लास्टिक के पॉट में लगाते हैं तो प्लास्टिक के पॉट में क्या होता है, गर्मियों में बहुत ज़्यादा हीट पड़ती है, उससे कि प्लास्टिक के पॉट में जो जड़ें होती हैं इसकी, वो जड़ें जो है गर्म से गल जाती हैं या उसमें फंगस लग जाता है, कोई भी कारण रह सकता है। प्लास्टिक के पॉट में ऑक्सीजन की मात्रा भी नहीं मिल पाती है, इसलिए इसको आप जो है मिट्टी के पॉट में लगाएं। कोई भी मिट्टी का गमला ले लीजिए, उसमें लगा दीजिए इसको आप। और इसमें अच्छी फ्लावरिंग के लिए मैं आपको एक टिप बताऊंगा जिससे कि इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं हम, क्योंकि गमले में लगा है तो न्यूट्रिशन की मात्रा तो चाहिए होगी इसको, क्योंकि अगर ज़मीन में लगा होता तो कोई न्यूट्रिशन नहीं देने पड़ते। तो गमले में जो न्यूट्रिशन है, आप इसमें गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं। और इसमें आप जो भी किचन वेस्ट वगैरह बनाते हैं वो भी थोड़ी मात्रा में डालेंगे तो इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं आप। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाऊंगा आपको जिससे कि आप इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। ये आपके किचन में ही मिल जाएगा। आप ये देखिए, जैसे ये प्याज है, प्याज में बहुत प्रकार के न्यूट्रिशन पाए जाते हैं जो पौधों के लिए ज़रूरी है। आपको प्याज पूरा ऐसे नहीं डालना है, जो ये छिलके जो होते हैं प्याज के, ये इसको आप ऐसे चूरा करके इसमें डाल दीजिए, ये मिट्टी में मिलते रहेगा, जिससे कि आपके जो पौधे में न्यूट्रिशन होते बनते रहेंगे और आपके जो इसमें फ्लावरिंग अच्छी होगी। मैं इसमें जो है प्याज के छिलके जो यूज़ करता हूँ उसको पानी में डाल के दो तीन दिन इसको पानी में डाल दिए। प्याज के छिलके जो हैं इसको पानी में भिगा के रखा, एक बाल्टी में दो तीन दिन के लिए भिगा के रखकर एक बाल्टी में उसको डाइल्यूट करके इसमें छिड़काव भी कर सकते हैं, इसके पत्तों में भी छिड़काव भी कर सकते हैं और इसकी जड़ में भी दे सकते हैं। तो प्याज का जो प्याज में जो जितने प्रकार के न्यूट्रिशन पाए जाते हैं पौधों के लिए, जैसे कि इसमें फास्फोरस पाया जाता है, नाइट्रोजन भी पाया जाता है और थोड़ी बहुत मात्रा में इसमें पोटेशियम भी पाया जाता है, जो पौधों की अच्छी ग्रोथ के लिए और इसमें जो फ्लावरिंग है उसके लिए बहुत अच्छा होता है। तो आप इसका यूज कर सकते हैं। और एक जो है आप इसमें जो इस जो है पौधे की जो मिट्टी होती है इसमें हर भी गुड़ाई करेंगे तो उसमें उसमें गुड़ाई के एक दो दिन इसको ऐसे ही रहने देंगे, उसके बाद इसमें पानी देंगे। गर्मियों में जो है पानी की मात्रा इसमें ज़्यादा चाहिए होती है, क्योंकि गर्मियों में जो है पौधा जल्दी सूख जाता है, इसलिए इसको गर्मियों में दो टाइम पानी दीजिए। अगर आपने पॉट में लगा रखा, अगर ज़मीन में लगाया तो इसमें पानी नहीं भी देंगे दो तीन दिन तो इसमें पानी की ज़रूरत नहीं होती है। तो अगर आपने पॉट में लगा रखा तो इसको गुड़ाई ज़रूर करिए, हर पाँच छः दिन में इसकी गुड़ाई करिए, क्योंकि इसमें जो जो न्यूट्रिशन है वो पूरे अच्छे से घुल नहीं पाएंगे, क्योंकि आप गुड़ाई नहीं करेंगे तो मिट्टी इसकी जम जाती है ऊपर से, और इसमें जो ऑक्सीजन जो सूरज का प्रकाश पड़ता है इसकी मिट्टी में वो पूरा अंदर तक नहीं जाएगा, जिससे कि इसकी जड़ें ग्रोथ नहीं करेंगी और न्यूट्रिशन भी अच्छे से मिल नहीं पाएगा इसमें। तो आप इसको गुड़ाई ज़रूर करें। और आप अगर ये पौधा फ्री में लगाना चाहते हैं, घर पे लगाना चाहते हैं, तो आपके आस पड़ोस या कहीं भी आप कहीं से भी आप इसकी कटिंग ले आइए। इस प्रकार से कटिंग लानी है। देखिए जैसे ये है, इसको ये इतनी मोटी करीब हाथ थोड़ी सी हार्ड कटिंग होनी चाहिए। जैसे ये नोट है, ये नोट से दो तीन इंच नीचे इसको कट करके सीधे आप कोई सी भी मिट्टी में लगा दीजिए और मिट्टी ऐसी जगह पर रखिए जहां वो हिल ना पाए, क्योंकि अगर ये हिल गया तो इसकी जो जड़ें हैं वो नहीं बन पाएंगी और ये पौधा सूख जाएगा। इसलिए इसको मिट्टी में लगा दीजिए और आप देखेंगे एक महीने के अंदर इसमें जो है ग्रोथ आनी स्टार्ट हो जाएगी और पौधा जो है ग्रोथ कर लेगा, उसको उसमें जड़ें भी बननी स्टार्ट हो जाएंगी। इस तरीके से आप इसको जो है फ्री में घर पर उगा सकते हैं। और इसको पूरे दिन की धूप दिखाना ज़रूरी है, क्योंकि ये जो पौधा है ये ये समझ लीजिए आप इसको रेगिस्तान में भी लगाएंगे वहाँ भी हो जाएगा, क्योंकि ये पौधा ऐसा है, इसको ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है और ये धूप इसको इतनी चाहिए, पूरे दिन की धूप चाहिए। इसको ऐसी जगह पे रहिए जहाँ पूरे दिन की धूप आती है, तो आपका पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा और जो है आप इसमें अच्छी फ्लावरिंग ले सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा बताइए। धन्यवाद।